वास्तविक जीवन से संबंधित सवाल real life problems इस वीडियो में हम देखेंगे कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में गणित का कैसे प्रयोग किया जा सकता है। यह हैं करीम भाई। पिछले साल इनकी फ़सल बहुत अच्छी नहीं हुई। इन्होंने पंचायत घर के टीवी पर कृषि दर्शन प्रोग्राम में देखा कि सालों से खेती करने के कारण भूमि की उपजाऊ क्षमता कम हो जाती है। उन्होंने यह भी सीखा कि अगर वह गेहूँ के साथ मसूर दाल भी उगाएँगे तो उनके खेत की मिट्टी फिर से और उपजाऊ हो जाएगी। आज करीम भाई बहुत प्रसन्न हैं। वह गेहूँ और मसूर दाल के बीज लेने जा रहे हैं। उन्होंने 250 किलो गेहूँ के बीज खरीदे और 5 किलो मसूर दाल के। अगर 50 किलो गेहूँ के बीज का दाम है ग्यारह सौ रुपये और एक किलो दाल के बीज का दाम है 120 रुपये तो करीम भाई ने दाल के बीजों पर कितने पैसे खर्च किए? बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हो। एक किलो दाल के बीज का दाम है 120 रुपये तो पाँच किलो के हुए 120 गुणा पाँच, छः सौ। करीम भाई ने छः सौ रुपये दाल के बीज पर खर्च किए। करीम भाई बीज तो ले आए, अब वह यह सोच रहे हैं कि किस तरह से बीजों को बोया जाए। चलो हम सब मिलकर उनकी मदद करते हैं। करीम भाई के खेत की साइज़ है यह। वह सोच रहे हैं कि दोनों बीजों को इस प्रकार लगाएँ। तभी उनके दोस्त विजय आते हैं और यह सुझाव देते हैं कि बारी-बारी फसल का पक्ष बदलते रहने से मिट्टी उपजाऊ बनी रहती है। करीम भाई को दोस्त का सुझाव अच्छा लगा। उन्होंने उसी प्रकार बीज बोए। तीन महीने बाद देखो तो करीम भाई के मसूर दाल की फसल कितनी लहलहा रही है। गेहूँ की फसल को तैयार होने में अभी समय है।
दाल की फसल काटने के लिए करीम भाई सात मजदूरों को बुलाते हैं। सबने मिलकर एक दिन में एक एकड़ की फसल काट ली है। तो सोच के बताएँ कि पाँच एकड़ की फसल को काटने में कितने दिन लगेंगे? बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हैं। हाँ, पाँच एकड़ दाल की कटाई पाँच दिनों में होगी। देखो, करीम भाई बाजार में अपनी मसूर दाल की फसल बेचने आए हैं। दुकानदार करीम भाई को एक लाख चालीस हजार रुपये देते हैं। करीम भाई बहुत खुश हैं। बच्चों, अगर एक किलो दाल को बेचने का दाम सत्तर रुपये है तो करीम भाई ने कितने किलो दाल बेचे? बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हैं। क्या हम एक लाख चालीस हजार से सत्तर घटाएंगे या विभाजित करेंगे? एकदम सही सोचा आपने, हम विभाजित करेंगे। बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हैं। एक लाख चालीस हजार को सत्तर से विभाजित करने पर हमें मिले दो हजार। करीम भाई ने इन तीन महीनों में दो हजार किलो दाल बेची। अब चलो हम देखते हैं कि करीम भाई को कितना मुनाफा हुआ। बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हैं। उन्होंने छह सौ रुपये के दाल के बीज खरीदे, पंद्रह हजार रुपये मजदूरों को दिए। दोनों अंकों को जमा करें तो बनते हैं पंद्रह हजार छह सौ रुपये। फसल को बेचने पर करीम को मिले एक लाख चालीस हजार रुपये। पंद्रह हजार छह सौ को एक लाख चालीस हजार से घटाएं तो बाकी बचे एक लाख चौबीस हजार चार सौ रुपये। तो बच्चों देखो, करीम भाई को एक लाख चौबीस हजार चार सौ रुपये का मुनाफा हुआ। आज हमने गणित में किए जाने वाले विभिन्न संचालनों का प्रयोग करना सीखा।